हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का lecture video लेकर आ गए हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो पार्ट वन होता है, यानी कि एल्जेब्रा सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर हमने शुरुआत किया था फ्रेंड्स, जिसका नाम है chapter number five linear equations in two variables. आज हमारा इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री हम आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि इसके पहले जो हमारा लेक्चर था, लेक्चर नंबर टू की अगर हम बात करें, इसमें हमने सीखा था किस प्रकार हम लोग कोई भी Linear equation जो टू वेरिएबल्स का होता है हम लोग उसको सॉल्व कर सकते हैं और जो भी वेरिएबल्स होते हैं यानी कि एक्स और वाई, उसका वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं। तो दो मेथड हमने देखा था प्रीवियस लेक्चर्स में। सबसे पहला मेथड था हमारा एलिमिनेशन मेथड, दूसरा मेथड था हमारा सब्स्टिट्यूशन मेथड। ये दोनों ही मेथड के हेल्प से मैंने आपको बताया था और आपको दोनों में से जो भी पसंद आएगा आप वो दोनों मेथड में से कौन सा भी मेथड यूज करके आप जो है इक्वेशंस के वैल्यूज जो होते हैं वो निकाल सकते हो। लेकिन अगर आपके एग्जाम में अगर डायरेक्टली पूछेगा कि आपको नहीं एलिमिनेशन से ही करना है तो आपको एलिमिनेशन से ही करना पड़ेगा, सब्स्टिट्यूशन से पूछेगा तो सब्स्टिट्यूशन से ही करना पड़ेगा। तो दोस्तों उसी को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग को एक प्रैक्टिस सेट सॉल्व करना है दोस्तों, जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर 5.1। ठीक है, तो हमारा एक टॉपिक है प्रैक्टिस सेट हमें कवर करना है। इसमें कुछ एग्जांपल्स है आपके लिए मैं सॉल्व करके दिखाऊंगा एंड बाकी एग्जांपल्स कुछ होमवर्क भी देने वाला हूं ताकि आप लोग इसको प्रैक्टिस सेट कर पाओ। तो प्रैक्टिस, प्रैक्टिस सेट नंबर 5.1 पहला प्रैक्टिस सेट है इस पर्टिकुलर चैप्टर का। ओके, तो सबसे पहले क्वेश्चन आप देखोगे तो नॉर्मली क्या करना है, आपको कोई भी फाइव Linear equation अपने मन के हिसाब से बनाना है। तो आप कुछ भी बना सकते हो, ये मैं आपको बताने नहीं वाला हूं, लेकिन आपको हिंट दे दूंगा यहाँ पे, क्योंकि बहुत बेसिक क्वेश्चन है और इतना सिंपल क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा भी नहीं। बस आपको क्लियरली बोल रखा है कि x और y का आपको यूज करना है, x और y का यूज करना है और कोई भी अपने मन से पांच Linear equation बना के दिखाओ, कुछ भी बना सकते हो। x plus y is equal to seven बना लो, x minus y is equal to ten बना लो, x plus y is equal to five बना लो, ऐसे आपको जो भी मर्जी आपकी लगे वो आप बना सकते हो इक्वेशन। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन था। सेकंड क्वेश्चन भी लगभग इसी प्रकार से है कि आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे, मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले इसको मैं रफ कर लूँ ठीक से, ठीक है, ओके। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर टू की अगर मैं बात करूं, क्वेश्चन नंबर टू, इसमें आपको क्या दिया हुआ है कि आपको ना x plus y is equal to seven, यानी कि एक आपको इक्वेशन दे रखा है लोग ने, x plus y is equal to seven दे रखा है और इसमें पूछा है कि कोई भी पांच सॉल्यूशन बताओ। पांच सॉल्यूशन कैसे बताएंगे? लेट सपोज अगर मैंने मान लिया कि मैंने ले लिया if x is equal to zero, पहले मैंने x जीरो ले लिया तो y कितना हो जाएगा, x जीरो हो जाएगा तो y डायरेक्टली हो जाएगा सेवन। X अगर मैंने वन मान लिया तो x वन मान लिया तो y कितना हो जाएगा सेवन माइनस वन, यानी कि y कितना हो जाएगा सिक्स। आपको सॉल्व करके दिखाना है तो सॉल्व करके दिखा सकते हो। जब x is equal to one मान लिया तो ये कितना हो जाएगा one plus y is equal to seven, therefore y is equal to seven minus one, therefore y is equal to six. मतलब x वन माना तो y सिक्स आ गया। वैसे ही x टू मान लो तो y कितना हो जाएगा, that is two plus y is equal to seven हो जाएगा, तो y is equal to seven minus two that will be equal to y is equal to five, यह हो जाएगा। तो इसी प्रकार आपको दो से तीन वैल्यू ले लेना है आपके मन से हिसाब से, आपको ऐसा नहीं कि जीरो वन टू ही लेना है, आपकी मर्जी के हिसाब से जो आप लेना चाहते हो वो ले सकते हो और उसको सॉल्व करके बता सकते हो। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि सेकंड क्वेश्चन भी आप लोग आराम से बहुत ही आसानी से कर लोगे। अब डायरेक्टली मेन क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसमें आपको इक्वेशंस जो दिए होते हैं उसको आपको साइमल्टेनियस सॉल्व करना है, जो कि हमने आपको सिखाया हुआ है। ठीक है, अब उसको हम सॉल्व करेंगे, जो भी मेथड दिया रहेगा उसके मेथड से सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन इस प्रकार है, आपको ये साइमल्टेनियस इक्वेशन जो है आपको सॉल्व करना है, लेकिन कहीं भी लिख के नहीं रखा है कि आपको एलिमिनेशन से करना है या फिर सब्स्टिट्यूशन से करना है, ऐसा कहीं पे भी लिख के नहीं रखा है। तो आपकी मर्जी है, आपको अगर अच्छा लगे तो आप एलिमिनेशन से कर लो, सब्स्टिट्यूशन से करना है तो सब्स्टिट्यूशन से कर सकते हैं। तो मैं आपको दो एग्जांपल कराऊंगा, इन दोनों एक एक मेथड से बताऊंगा ताकि आपको वापस से एक बार रिवीजन हो जाए। ठीक है, तो पहला एग्जांपल मैं लेता हूं क्वेश्चन नंबर थ्री का, सबसे पहला एग्जांपल मैं लेता हूं जिसको मैं एलिमिनेशन मेथड से कराना चाहता हूं, जिसका नाम है, यहां पे क्वेश्चन दिया हुआ है x plus y is equal to four and दूसरा इक्वेशन यहां पे दिया हुआ है two x minus five is equal to one, two x minus five y, ठीक है, two x minus five y is equal to one, यहां पे ऐसा दिया हुआ है। अब मैं क्या करूंगा, इसको हम लोग एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो बाय यूजिंग एलिमिनेशन मेथड लिख देता हूं मैं, बाय यूजिंग एलिमिनेशन मेथड। आपको नहीं लिखना रहेगा तो भी आप चल पाओगे, मतलब कोई जरूरत नहीं है, कोई मैंडेटरी नहीं है कि आपको कौन सा मेथड से सॉल्व कर रहे हो वो लिखना है, आप डायरेक्टली कर लो। बाय यूजिंग एलिमिनेशन मेथड हम लोग इसको सॉल्व करने वाले, इसके लिए मैंने लिख दिया आपको समझाने के लिए बस, ठीक है ना। अब मैं क्या करता हूँ, ये हमारा, इसको मैं मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन, इसको मान लिया इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। इसको थोड़ा और ऊपर साइड में कहीं पे लिखते हैं कि क्वेश्चन नंबर थ्री चल रहा है हमारा, इसका पहला हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे आप देखोगे दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको एक चीज मेंशन करने के लिए मैंने बोला था प्रीवियस लेक्चर जब मैं ले रहा था और आपको जब मेथड एक्सप्लेन कर रहा था, सबसे पहले आपको ये चेक करना होता है एलिमिनेशन मेथड के अंदर कि ये दोनों इक्वेशंस में किसी एक भी कोई भी कोएफिशिएंट का वैल्यू सेम होना चाहिए, या तो x का या तो y का। तो आप देखोगे यहाँ पे x का कुछ भी नहीं है, यानी कि वन है, और यहाँ पे टू है, यानी कि ये दोनों सेम नहीं है। फिर यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे वन है, यहाँ पे माइनस फाइव, यानी कि ये दोनों भी सेम नहीं है। और जब सेम नहीं होते हैं और अगर हमें उसे एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना होता है तो हमें किसी दोनों को एक को सेम बनाना होता है। तो अब ये दोनों में से आप किसको सेम बना सकते हो, तो आप देखोगे तो यहाँ पे टू है, यहाँ पे टू नहीं है, तो यहाँ पे टू नहीं है तो मैं क्या करूंगा, सिंपली ये टू से मल्टीप्लाई कर देता हूं। तो ये पूरे के पूरे इक्वेशंस को मैं क्या करता हूं, ये पूरे इक्वेशन को मैंने टू से मल्टीप्लाई किया। तो आप लिख सकते हो दैट इज बाय मल्टीप्लाइंग, आप एक स्टेटमेंट ऐसा लिख सकते हो, नहीं लिखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि आपने ऑलरेडी यहां पे लिख के दिखा दिया। तो एक लिख सकते हो यहां पे बाय मल्टीप्लाइंग इक्वेशन, कौन सा ये equation number one by two, two से आपने क्या किया, इक्वेशन नंबर वन को मल्टीप्लाई किया। तो टू से जब इक्वेशन नंबर वन को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, two multiply by x is क्या हो जाएगा, टू एक्स बन गया, टू मल्टीप्लाई बाय वाई कितना हो जाएगा, टू वाई बन गया, and two multiply by four कितना हो गया, एट बन गया। और ये नया इक्वेशन बन जाएगा, इसका नाम मैं चेंज करके थ्री कर देता हूं। एंड जो सेकंड इक्वेशन है उसमें हमने कुछ नहीं किया, same to same as it is लिख दो उसको, क्या है, two x minus five y is equal to one लिख दिया। अब इसको हम लोग कर सकते हैं या प्लस या फिर माइनस। तो क्या करना है हमें, वो कैसे डिपेंड करेगा, चेक करके कि दोनों जो सेम आए हैं उसमें क्या है। तो आप दोनों देखोगे तो दोनों सेम है, ये भी टू एक्स है, ये भी टू एक्स है, प्लस प्लस है, तो हमें माइनस करना पड़ेगा किसी एक को ताकि कैंसिल आउट हो सके। तो माइनस करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे अगर मैं माइनस का साइन डालूंगा, यानी कि मैं इस पे माइनस करूंगा, ये माइनस जो था वो क्या हो जाएगा दोस्तों, प्लस बन जाएगा, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाता है, और ये कुछ भी नहीं है यानी कि ये माइनस हो जाएगा। तो एट माइनस वन सेवन हो गया, ये आपको मिल गया। अब ये प्लस टू वाई है और ये प्लस फाइव वाई है, यानी कि two y plus five y कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सेवन वाई, और ये टू एक्स और ये माइनस टू एक्स कैंसिल हो जाएंगे, यानी कि ये बच गया जीरो, ये कैंसिल हो गया ना एक दूसरे से, ठीक है, तो ये बन गया जीरो। तो हमारा आंसर क्या बच रहा है यहाँ पे, seven y is equal to seven बच रहा है। तो seven y is equal to seven, therefore आपका वाई का वैल्यू यहाँ पे मिल जाएगा y is equal to seven divide by seven, that will be equal to one. तो यहाँ पे हमें क्या मिल गया, y is equal to one, एक वैल्यू यहाँ पे हमें मिल गया कि वाई का जो आंसर आया वो वन आया। तो जब आपका y का आंसर वन आ सकता है तो आप कोई भी एक इक्वेशन में y का वैल्यू डाल दो, आपको सेकंड वैल्यू भी मिल जाएगा जो कि है x। तो मैं क्या करता हूं, यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिखता हूं कि put y is equal to, कितना आया हमारा y is equal to one in equation number two. कोई भी आप डाल सकते हो, जो भी आपको इक्वेशन अच्छा लगेगा उसमें डाल दो। मैं डाल रहा हूं मेरे सेकंड वाले इक्वेशन में, ठीक है। तो सेकंड वाले इक्वेशन में जहां पे y है उसके जगह पे मुझे वन लिखना है। तो इक्वेशन क्या है पहले लिख दो, टू एक्स ये माइनस ये फाइव और ये y के जगह पे क्या लिखूंगा, वन लिखूंगा, तो फाइव मल्टीप्लाई बाय वन हो जाएगा इज इक्वल टू वन, ठीक है। तो ये हो जाएगा two x minus five multiply by one is five is equal to one. अब यहाँ पे आप चेक कर सकते हो टू एक्स है, माइनस फाइव उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, वन प्लस फाइव हो गया, ठीक है ना, माइनस फाइव उधर जाएगा तो प्लस फाइव हो जाएगा, तो two x is equal to six हो गया और x is equal to six upon two हो जाएगा, देयरफॉर हमारा x का वैल्यू कितना आ गया थ्री। तो फाइनली आप क्या लिख सकते हो लास्ट में कि x is equal to three आ रहा है, y is equal to one आ रहा है, and this is our final equation. यही तो हमें चाहिए था कि हमें बोला था कि सॉल्व करना है हमारे साइमल्टेनियस इक्वेशन को सॉल्व करना है, माने यानी कि क्या होता है कि जो भी वेरिएबल्स इसमें होते हैं x और y, ये दोनों के वैल्यू निकालने होते हैं। तो हमने कितने आसानी से इसके वैल्यू निकाल लिए। बस हमने क्या किया, एलिमिनेशन जो मेथड था इसका इस्तेमाल किया, यहाँ पे एलिमिनेशन मेथड का इस्तेमाल किया, जिसमें सबसे पहले मैंने एक जो वैल्यू था यानी कि x जो था उसको एलिमिनेट कर दिया, हट गया यहाँ पे, तो y के आंसर निकल गया, और y का जब आंसर निकल गया तो हमने किसी एक इक्वेशन में डाल दो तो हमारे x का वैल्यू भी निकल जाएगा। तो यहाँ पे आंसर आ गया हमारा x is equal to three, y is equal to one. उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चन आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गया। तो ये हमारा पहला मेथड था एलिमिनेशन मेथड। क्वेश्चन में दिया नहीं था लेकिन फिर भी मैं आपको मैं दोनों मेथड बताऊंगा। तो ये पहला क्वेश्चन एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करके मैंने बता दिया। एक और क्वेश्चन ले लेता हूं जिसमें मैं आपको क्या करूंगा, सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करके दिखा दूंगा, ताकि आपको समझ में आ जाए कि यस हम लोग कोई भी मेथड से सॉल्व करें आंसर हमारा सेम ही आता है और हम लोग कर सकते हैं, आपकी मर्जी होती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन, इसको रफ कर लेता हूं, फिर आपको मैं बताऊंगा हमारा इसका क्वेश्चन नंबर टू जो कि हमारे सब्स्टिट्यूशन मेथड से आपको बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले बोर्ड को रफ कर लेता हूं फटाफट से ताकि आपको मैं सेकंड क्वेश्चन करा सकूं, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, बहुत मजेदार सेशन होने वाला है आगे का भी। ओके, हो गया हमारा बोर्ड रफ, ठीक है। हेडिंग डाल देते हैं, क्या चल रहा है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री चल रहा है गेस, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री चल रहा है और क्वेश्चन नंबर थ्री का मैं आपको सेकंड एग्जांपल सॉल्व करके दिखाऊंगा। क्या है सेकंड एग्जांपल वो हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पे। सबसे पहले क्वेश्चन दिया हुआ है हमें टू, ठीक है, टू एक्स प्लस क्या दिया हुआ है, two x plus y is equal to five, two x plus y is equal to five, ये हमारा सबसे पहला इक्वेशन है। और दूसरा है three x minus y is equal to five, three x minus y is equal to five, ये हमारा सेकंड इक्वेशन दिया हुआ है, ठीक है।
Two x plus y is equal to five और three x minus y is equal to five. अब यहाँ पे आप देखोगे ना, इसको सॉल्व करना एलिमिनेशन मेथड से तो और ईजी है, क्योंकि आप देखोगे सीधा सीधा इसमें दोनों के जो कोएफिशिएंट है वो सेम हो गया, इसका भी प्लस है इसका भी प्लस है, तो सेम हो गया तो और ईजी हो गया सॉल्व करना। लेकिन मैं आपको इसको एलिमिनेशन मेथड से नहीं बताऊंगा, इसको मैं सब्स्टिट्यूशन से मेथड से बताऊंगा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि हम कोई भी एग्जाम्पल को चाहे एलिमिनेशन चाहे सब्स्टिट्यूशन दोनों में से किसी एक से सॉल्व कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे इसको सॉल्व? सबसे पहले मैं हेडिंग डाल देता हूं, इक्वेशन नंबर वन है ये, इक्वेशन नंबर टू है, और क्या हेडिंग डाल देता हूं, हम लोग इसको सॉल्व कर रहे हैं बाय यूजिंग सब्स्टिट्यूशन मेथड। किससे हम लोग कर रहे हैं? सब्स्टिट्यूशन मेथड से हम लोग इसको सॉल्व करके आपके लिए बताएंगे, ठीक है ना। अब कैसे करना है सब्स्टिट्यूशन मेथड में, कोई भी दोनों में से जो इक्वेशन आपको इजी लगे उसको उठा लो। तो मुझे सेकंड वाला थोड़ा सा सिंपल लग रहा है, उसको मैं उठा लेता हूं। चलो क्या उठा लिया मैंने, सेकंड वाले इक्वेशन को मैंने उठा दिया three x minus y is equal to five. अब इसको क्या करो, किसी भी एक फॉर्म में कन्वर्ट कर दो, या तो x के फॉर्म में कन्वर्ट कर दो या तो y के फॉर्म में कन्वर्ट कर दो। तो मुझे y सिंपल लग रहा है तो मैं y के फॉर्म में कन्वर्ट कर दूंगा। तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पे y को मैं उधर भेज देता हूं, ये थ्री एक्स इधर का इधर ही है और ये माइनस वाई उधर चला गया तो क्या हो जाएगा, प्लस वाई हो जाएगा, यानी कि y प्लस फाइव हो जाएगा, ठीक है ना। अब मैं क्या करता हूँ, फाइव को अपने पास ले लेता हूँ, तो क्या हो जाएगा three x minus five is equal to y हो जाएगा। अब इसको सीधा कर लेते हैं तो हमारा y का वैल्यू कितना आ रहा है, थ्री एक्स माइनस फाइव। तो हमने क्या कर दिया, y के फॉर्म में एक इक्वेशन तैयार कर दिया। अब ये जो y के फॉर्म में इक्वेशन मिल गया हमें कि y का वैल्यू जो है वो है three x minus five, y का जो वैल्यू है वो क्या है, थ्री एक्स माइनस फाइव है। तो अब मैं क्या करूंगा कि ये जो y का वैल्यू है उसको उठा के हमारे कोई एक इक्वेशन में डाल दूंगा। कौन से इक्वेशन में डालूंगा, फर्स्ट वाले, क्योंकि ऑलरेडी मैंने कौन सा लिया है, सेकंड इक्वेशन लिया हुआ है ना। ये जो आया आपको ये सेकंड इक्वेशन से आया, तो हम लोग वापस से उसी में नहीं डाल सकते, हम लोग को डालना पड़ेगा पहले वाले इक्वेशन में। तो मैं क्या लिखूंगा, put the value of y, ये जो वैल्यू मिला हमें y का, put the value of y in equation number one, ऐसा आप एक स्टेटमेंट लिख दो और उसको सॉल्व करो। तो इक्वेशन नंबर वन क्या है हमारे लिए, two x plus y is equal to five हमारा इक्वेशन नंबर वन है, और इसमें मुझे क्या लिखना है, y के जगह पे थ्री एक्स माइनस फाइव लिखना है। तो टू एक्स लिख दिया प्लस y के जगह पे थ्री एक्स माइनस फाइव लिख दिया और इज इक्वल टू फाइव हो गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, ब्रैकेट ओपन कर लो तो क्या हो जाएगा, two x plus three x minus five is equal to five. तो ये two x plus three x कितना हो जाएगा, फाइव एक्स हो गया, ठीक है ना, two x plus three x five x हो गया। ये माइनस फाइव उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस फाइव हो जाएगा, यानी इज इक्वल टू टेन हो गया, यानी कि x is equal to ten divide by five हो जाएगा। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा, टू, यानी कि आपका आंसर आ गया x is equal to two. तो एक का वैल्यू आ गया आपका, एक का वैल्यू यानी कि x का वैल्यू आपने निकाल लिया, जो कि आपको आ रहा है x is equal to two. कितना सिंपल था। अब x का वैल्यू जब टू आ जाएगा तो मैं क्या करता हूं, y का इक्वेशन मैंने ऑलरेडी बना के रखा हुआ है ना, इसका नाम मैं देता हूं इक्वेशन नंबर थ्री बना के रखा हुआ है। तो अब मैं ये x का जो वैल्यू टू है वो इस इक्वेशन में डाल दूंगा तो मुझे y का वैल्यू भी मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा put x is equal to two in equation number three. क्या करता हूं, ये जो मेरा थर्ड इक्वेशन है इसमें मैं y का वैल्यू, सॉरी x का वैल्यू जो है वो डाल देता हूं। तो क्या हो जाएगा, y is equal to three x minus five है, यानी कि थ्री मल्टीप्लाई बाय x कितना है टू और माइनस फाइव, तो कितना हो जाएगा y is equal to three multiply by two six minus five, therefore आपका y का जो वैल्यू आ गया वो कितना आ गया, वन आ गया। क्लियर है दोस्तों? तो आ गया। फाइनली आप नीचे लिख सकते हो कि x is equal to two और y is equal to one. कितना सिंपल है देखो, चाहे आप एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करो एंड चाहे आपने सब्स्टिट्यूशन मेथड जो था आपका उससे सॉल्व किया, कितना ईजी होता है कोई भी साइमल्टेनियस इक्वेशन को सॉल्व करना, जैसे कि आपको मैंने सॉल्व करके दिखा दिया। तो उम्मीद करता हूं कि ये भी एग्जाम्पल आपको बहुत ही ईजिली समझ में आ गया होगा, बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल था। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, क्योंकि मैं चाहता हूं कि बाकी के जो रिमेनिंग एग्जांपल्स है आप लोग इसको प्रैक्टिस करते रहो, क्योंकि देखो दोनों मेथड तो मैंने आपको बता दिया, उम्मीद करता हूं कि हर एक चीज आपको क्लियर हो गया होगा कि चाहे हम एलिमिनेशन मेथड की बात कर ले, चाहे सब्स्टिट्यूशन मेथड की बात कर ले, आप हर एक एग्जाम्पल को दोनों ही मेथड से आप सॉल्व कर पाओगे, इतने कैपेबल आप हो गए होंगे। तो दोस्तों आज के लिए यहीं पे मैं स्टॉप करूंगा, क्योंकि बाकी के जो रिमेनिंग एग्जाम्पल्स है ये मैं दे रहा हूं आप लोग के लिए होमवर्क। तो फटाफट से होमवर्क जरूर से कर लेना एंड हमें कमेंट करके बताना कि आप लोग ने सॉल्व किया कि नहीं किया और कितना ईजी आपको ये सब चीज लग रहा है दोस्तों, फटाफट से हमें कमेंट करके बताना। तो आज के लिए इतना ही, जल्द मिलेंगे आपके साथ एक अगले लेक्चर में, लेक्चर नंबर फोर में आपके लिए लेकर आएंगे और भी बेहतरीन इसके आगे के प्रॉब्लम्स लेके आएंगे ताकि हम लोग इसको सॉल्व कर पाए। तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा है हमारा आज का लेक्चर वीडियो दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताना है और अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है दोस्तों। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, यूजफुल लगा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों के साथ, फटाफट से शेयर करो। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.